नमस्कार मित्रों, Sociology with Dhruv Dixit channel में मैं ध्रुव कुमार दीक्षित आपका स्वागत करता हूँ। जी हाँ, आज दीपावली है, एक उमंग भरा त्योहार। दीपावली एक ऐसा त्योहार है जिसमें आप देखेंगे धन धान की बरसात हो जाती है, बाजार रौनक हो गया। बाजार में इतनी रौनक है कि आज मैं बाजार गया था जबलपुर में, इतनी भीड़ इतनी भीड़ कि गाड़ी भी पार करना पड़ रही है और पैदल भी नहीं चल पा रहे थे। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये कोरोना के पहले का शहर है या बाद का शहर, क्योंकि पहले भी यहाँ बहुत मौज मस्ती होती है, काफ़ी चीज़ें खरीदी जाती हैं, खरीदते मतलब हर आदमी बाजार जाता ही है। तीन दिन से धनतेरस में करोड़ों की बिक्री हुई, आज भी करोड़ों की बिक्री हुई, कल दीपावली पे भी करोड़ों की बिक्री होगी। फूल, पत्ती, झालर, दिए, आतिशबाजी, पटाखे, कपड़े, टीवी, कार, फ्रिज सभी बिक रहे हैं। और इसको देख के ऐसा लगता नहीं कि जबलपुर शहर, मतलब हर शहर का ये हाल है, मिठाइयाँ भी करोड़ों की बिक रही हैं। ऐसा देख के लगता नहीं कि गरीबी है, लेकिन वास्तविकता कुछ और ही है। ठीक है, एक सौ बीस रुपये लीटर पेट्रोल है, पेट्रोल पंप पे लाइन लगी है, मानता हूँ भीड़ अभी भी है। एक सौ बीस रुपये लीटर का पेट्रोल भी आदमी लेने के लिए तैयार है। पटाखे भी, मैं गया था पटाखे की दुकान में, कुछ लोगों को मैंने देखा, उन्होंने दस दस बीस बीस हज़ार रुपए के पटाखे लिए और मैंने भी लिए, लेकिन मैंने इतने नहीं लिए, मैंने मात्र बारह सौ रुपये के पटाखे लिए भतीजे भतीजी के लिए। बेटियां मेरी अनार वगैरह चलाती हैं, ये लिए। सारी चीज़ें खरीदारी हो रही है, सब जगह हो रही है। पर ऐसे में मैं पढ़ रहा था समाचार पत्र, मेरा शौक है, मैं टीवी नहीं देखता, समाचार पत्र जरूर पढ़ता हूँ, अखबार पढ़ता हूँ, और उसमें फ्रंट पेज से लेके अंतिम पेज तक सभी समाचार पढ़ता हूँ। व्यापार जगत को भी पढ़ता हूँ, संपादकीय भी पढ़ता हूँ, फिल्में जो गॉसिप रहती हैं वो भी पढ़ता हूँ, वर्ग पहेली भी करता हूँ और सामान्य न्यूज़ भी। इसमें मैंने एक लेख पढ़ा है पत्रिका समाचार पत्र जबलपुर में, हेमंत पांडे जी का। उन्होंने एक बहुत बढ़िया चीज़ दी, तो वो मुझको इतनी अच्छी लगी कि पत्रिका समाचार पत्र जबलपुर में पहुंचा, किसके पास पहुंचा, किसके पास नहीं पहुंचा। लेकिन अगर इसको मैं अपने चैनल के माध्यम से ये बात करता हूं तो ये और लोगों तक जाएगी और ये एक बहुत बढ़िया चीज़ है जो कि मैं सोचता हूं कि सबको करना चाहिए। हर दिन हर दिन हम लोग कुछ ना कुछ खरीदते हैं, करते हैं। दीपावली में तो खरीदते हैं, धनतेरस पे जैसे कि मैं हर साल एक किताब खरीदता हूँ। लोग आप सोने चांदी के सामान खरीदते हैं, मैं किताब खरीदता हूँ, कई सालों से चला रहा है। आप लोग भी कुछ ना कुछ खरीदते होंगे, शिक्षक आदमी हूँ, किताब खरीदता हूँ और उसी के अनुरूप काम करता हूँ। आज मैंने हेमंत पांडे जी का पढ़ा, दान का संकल्प लें हर तरफ फैलेगा उजास। उजास यानी उजियारा। वो कह रहे हैं अगर आप दान का संकल्प लेते हैं दीपावली पे, आपके चारों तरफ उजियारा ही उजियारा फैलेगा। वास्तव में हमारे धर्म ग्रंथों में, शास्त्रों में साफ लिखा है कि हर व्यक्ति को दान पुण्य करना चाहिए, उससे उसकी यश कीर्ति बढ़ती, उसे यश कीर्ति मिलती है। समाज में समानता का भाव आता है, जिसके पास है वो लोगों को दे, क्योंकि जिसके पास नहीं है वो क्या करेगा। उसको अपने जैसा बनाने के लिए समानता का भाव है, आर्थिक सामाजिक खाई को हमें कम करना है। राजा हरिश्चंद्र तो सत्यवादी थे, वो भी दान करते थे। कर्ण ने सब कुछ दान करा, मतलब उसने अपना जीवन तक दे दिया था। कुंडल कवच जो उसको सुरक्षा देते उसको अमर करके रखते थे। इंद्र ने मांगा, भेष बदल के दे दिया। माता कुंती ने भी मांगा तो उसने कहा कि ठीक है, मैं मानता हूं, पर मैंने जो पीड़ा भोगी है और मैं अपने मित्र दुर्योधन के साथ दगा नहीं करूंगा, आपको मैं वचन देता हूं, आपके पांच पुत्र हैं, पांच रहेंगे। तो उनको भी उनने दान दिया। तो दान की महिमा, दान की परंपरा भारतीय संस्कृति में सनातन अनातन काल से चली है, आदिम काल से चली आ रही है। एक से एक दानी आपने भी देखा होगा कोरोना पीरियड में, टाटा, रतन टाटा जी का कोई तोड़ नहीं। रतन टाटा जी ने बहुत कुछ दान किया। अजीज प्रेम जी भी बहुत कुछ दान करते हैं, मुकेश अंबानी ने दान किया, और भी हैं। मैं यहाँ किसी और नहीं, मतलब बड़े-बड़े तीन चार नामों की बात कर रहा हूँ। हमारे शहर में भी कई लोगों ने दिया, और अभी भी निरंतर भारत सरकार भी और हमारे यहाँ के लोग भी लोगों को मुफ्त भोजन करा रहे हैं, उनको अनाज दान देते हैं। इसलिए आप देखेंगे भारत में कोरोना से लोग वहाँ बर्बाद हुए, लेकिन ऐसे बर्बाद नहीं हुए, एक परिवार के रूप में हमने उनको रखा। तो दान पुण्य जो है ये बहुत बढ़िया है। तो हेमंत पांडे जी ने कहा दान से हमें पीछे नहीं हटना चाहिए, हमें कुछ चीज़ों का संकल्प लेना चाहिए कि हम दान देंगे, उससे आप देखेंगे चारों तरफ उजियारा फैलेगा। एक बढ़िया चीज़ उन्होंने कही, अन्न का दान कीजिए। आप जरूरी नहीं है कि बड़े स्तर पे दान करें, जैसे भारत सरकार लोगों को अन्न दान कर रही है या बड़े-बड़े उद्योगपति कर रहे हैं, जबलपुर में भी कई उद्योगपति हैं दान कर रहे हैं, वैसा नहीं कर सकते, ऐसा जरूरी नहीं है कि आप करिए। लेकिन अन्न का दान आप एक अपनी क्षमता के अनुसार से चींटी से लेके चींटी, चिड़िया, जानवर या किसी एक व्यक्ति को एक समय का भोजन करा के भी कर सकते हैं।
आप उसको भोजन कराइए। मेरे यहाँ छत में खूब आते हैं, कबूतर आते हैं और आपके तोते आते हैं। मेरी बेटी जाती है, रोज उसको दाना देती है, पानी देती है, वो भी एक है। शिक्षा का दान, हम सभी शिक्षकों के लिए तो शिक्षा का दान बहुत जरूरी है। ये महादान की श्रेणी में है शिक्षा का दान। आप किसी को शिक्षित करिए, देखिए वो परिवार आप अपने आप संपन्न हो जाएगा। वह अपने खुद के लिए अन्न जल की व्यवस्था करने लगता है। शिक्षित व्यक्ति अपने लिए करेगा, अपने परिवार के लिए करेगा, लेकिन अगर आपने उसको शिक्षित कर दिया, देखिए वो कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा। आप चाहें तो बुजुर्गों को मोबाइल या लैपटॉप चलाना सिखा कर उन्हें आत्मनिर्भर बना सकते हैं। आपने देखा होगा, हमारे <clears throat> मुझसे भी नहीं बनता, मेरी बेटी ने मुझको सिखाया। हमारे बड़े बुजुर्ग जो हैं उनसे मोबाइल चलाते नहीं बनता, लैपटॉप चलाते नहीं बनता। सोशल मीडिया तो बुजुर्गों के लिए बहुत अच्छा <clears throat> platform है, लेकिन उसको उपयोग नहीं कर पाते। <clears throat> अब हम इस दिवाली में ये प्रण लें कि हम अपने घर के बुजुर्ग, बड़े बुजुर्गों को, अपने पड़ोस के उनको लैपटॉप देंगे, उनको मोबाइल देंगे और उनको सिखाएंगे कि इसको कैसे ऑपरेट करना है। तो शिक्षा का दान आप कोशिश करिए कि आपके कॉलेज में अगर कोई गरीब बच्चा है, किसी कारण से वो उसको आरक्षण का भी लाभ नहीं मिल रहा है, तो उसकी परीक्षा फीस जमा करा दिए, जिससे कि परीक्षा देने से वंचित ना हो। उसको किताबें दीजिएगा, उसको आप ट्यूशन फीस भी जमा करें। ये अगर करेंगे थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं खर्च होता है, तो ये शिक्षा का दान एक महादान की श्रेणी में। एक और दान होता है औषधि दान। आज जीवन प्रत्याशा बढ़ाने के साथ साथ हमारी जीवन प्रत्याशा जो बढ़ रही है, साथ साथ लंबे समय तक चलने वाली बीमारियां भी हमको सौगात के रूप में मिल रही हैं। हमारी लाइफ तो बढ़ गई है, जीवन प्रत्याशा बढ़ गई है, पहले पचपन साल थी, आज सड़सठ साल हो गई है। और भी कई लोग हैं, आप देखिए उम्र बढ़ती जा रही है, लेकिन उम्र बढ़ने के साथ साथ हमको लंबे समय तक चलने वाली बीमारियां भी मिल रही हैं। कोरोना के आपने देखा होगा, जो लोग कोरोना से ठीक है उनके कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट भी हैं। जिनको नहीं हुआ वो खुश नसीब हैं, लेकिन जिनको हुआ देख रहे हैं <clears throat> तो उनको कुछ ना कुछ परेशानी है, दवाइयाँ उनको लेना पड़ रही है। बहुत से व्यक्ति गरीबी के कारण उनके पास इतना पैसा नहीं कि दवाई नहीं ले सकते। मैंने देखा है जबलपुर शहर में कुछ डॉक्टर हैं जो आज भी एक रुपये फीस लेते हैं। सदर में एक डॉक्टर हैं डाबर, वो एक रुपये फीस लेते हैं। घमापुर में डॉक्टर एस के मुखर्जी हैं, अब नहीं है डॉक्टर एस के मुखर्जी, उनका बेटा है, वो भी, उसका भी नाम सौरभ मुखर्जी, तो वो भी एस के मुखर्जी है, वो भी एक रुपये ही फीस लेते हैं। और हम लोग तो उनके बहुत पुराने वो हैं, हम सन उन्नीस सौ पचपन से उनके यहाँ आना जाना है, मेरे बड़े भाई वगैरह, तो वो हम लोग से पैसा नहीं लेते। तो वो देखिए, औषधि दान, कई डॉक्टर्स के पास में एजेंट लोग, एमआर लोग जो दवाइयाँ दे जाते हैं तो डॉक्टर लोग मरीजों को दे देते हैं, वो भी दान है। तो उनके साथ साथ हमको आपको भी प्रयास करना चाहिए। आप देखिए आपके मोहल्ले में, आपके पास पड़ोस में, आपके घर में जो काम करने वाली बाई है या जो चौकीदार है या <clears throat> आपके ड्राइवर वगैरह है, कई बार उनकी स्थिति ऐसी नहीं रहती, उनको आप उनके घर में बड़े बुजुर्ग हैं जिनको गंभीर बीमारियाँ हैं, उनको औषधि दान कर दीजिए। महीने का ये पाँच सौ रुपये की दवाई हम आपको ले दे रहे हैं, दो सौ रुपये की दवाई दे रहे हैं। देखिए उनके मन में कितनी खुशियाँ होंगी, वो आपको कितने आशीष देंगे। एक और है दान, समय का दान। आज हमारी ग्लोबलाइजेशन के दौर में भाग दौड़ की जिंदगी है, हर कोई भाग रहा है, मैं भी भाग रहा हूँ, आप भी भाग रहे हैं, और सभी के पास क्या है, सब कुछ है। आपके पास भी सब कुछ है, मेरे पास भी सब कुछ है, लेकिन एक चीज नहीं है, क्या है, समय नहीं है। आप किसी से भी सामान चर्चा करिए, वो यही जवाब देता है, समय नहीं है। आपके मित्र भी कहते हैं यार समय नहीं है मेरे पास, क्या बताएं, टाइम नहीं मिल रहा। मैंने कईयों से बात हुई, मेरे कई मित्र हैं, इस चैनल के द्वारा मैं बताता हूँ अक्सर। मेरी आज ही सवेरे मेरी एक अपने मित्र से बात हुई थी, वो भी प्रोफेसर हैं रीवा में, उनसे बात हुई। मैंने कहा ये काम करना है, हम लोग की सोसाइटी है मध्यांचल सोशलॉजिकल सोसाइटी, उसके वो अध्यक्ष हैं डॉक्टर महेश शुक्ला जी। मैंने कहा वेबसाइट अपडेट अपडेट करना है। उन्होंने कहा मेरे पास समय नहीं है, अभी मैं हायर एजुकेशन के असाइनमेंट में लगा हूँ। मेरे से बोले, मैंने कहा मैं अभी दो महीने तक मेरे पास भी समय नहीं है शुक्ला जी, मैं भी एक संगठन के साथ जुड़ा हूँ, उसके अधिवेशन की तैयारी में लगा हूँ। फिर दूसरे से बात हुई ऐसे ही, मेरे एक और मित्र हैं सतना में, डॉक्टर एस सी राय जी, कुछ अकादमिक कार्य की बात हो रही थी, तो बोले ध्रुव जी अभी मेरे पास समय नहीं है। मेरे को सुन के बड़ा ताज्जुब हुआ। मैंने कहा क्या बात है, सारे मित्रों के पास समय नहीं है तो फिर है क्या? मतलब उधर ये भी बोल रहे हैं हम सर्वसंपन्न हैं, हमारे पास सब कुछ है, लेकिन समय नहीं है। तो वास्तव में देखा जाए भागदौड़ की जिंदगी में हर कोई भाग रहा है, और इसलिए भाग रहा है क्योंकि उसके पास समय नहीं है। जो दौड़ में शामिल नहीं है, जैसे बच्चे, बुजुर्ग, गृहिणियां, रिटायर्ड आदमी, उनके पास बहुत समय है, उनके पास बहुत समय है। उन्हें भी आपके थोड़े से समय की जरूरत है। आज हमारे जो बुजुर्ग हैं, रिटायर्ड हो गए हैं, घर में अकेले बैठे हैं, गृहिणियां घर के काम में ही लगी रहती हैं, बाहर नहीं निकल पाती। बच्चे कोरोना के कारण तो उनके स्कूल कॉलेज बंद है तो कहीं जा नहीं रहे, तो अब उनके पास समय ही समय है, लेकिन उनके पास कोई नहीं बैठ रहा। तो अगर आप ऐसे लोगों को कुछ देने चाहते हैं, उनका सम्मान करना चाहते हैं, उनको कुछ सामान देना चाहते हैं, मेरा कहना है आप उनको समय दीजिए, आप उनके साथ बैठिए, उनको बहुत अच्छा लगेगा। आप देखिए आपके मोहल्ले के बड़े बुजुर्ग बेचारे बैठे रहते हैं, बच्चे जिनके बाहर हैं, आप उनके साथ बैठिए, देखिए वो कितने होंगे, माता जी वगैरह बहुत खुश हो जाएंगी। तो आप समय उनको दीजिए, आपके पास तो नहीं है, जरूरत नहीं है आप समय निकालें, लेकिन अपने उस समय से थोड़ा सा समय निकाल के समय का दान करिए।
एक और दान की बात है, विचारों का दान, थॉट्स, डोनेशन ऑफ थॉट। सही विचार से ही लोगों का अच्छा भविष्य बन सकता है। ऐसे में हमें अपने विचारों का दान करना चाहिए। समाज में जो नेगेटिविटी बढ़ रही है ना, नकारात्मक अंधकार, उसको समाप्त करना है। अंधकार को अलग करना है, नकारात्मकता को अलग करना है। दीपावली है ही ना, इसके अंधकार को मिटाइए। तो आप समाज में समानता लाने के लिए अच्छे विचारों को दान करिए। जब तक आप अच्छे विचारों का दान नहीं करेंगे, समाज से नकारात्मकता नहीं हटेगी, समानता नहीं आएगी। ये <clears throat> विचारों का दान बहुत जरूरी। आज समाज में जितना भी गड़बड़ी हो रही है वो अच्छे विचारों के ना होने के कारण हो रही है। पॉजिटिविटी, पॉजिटिविटी कम हो रही है, नेगेटिविटी बढ़ रही है। दूसरी चीज, बुराइयों का त्याग करिए। अपने खुद के मन को अगर आप प्रकाशमान करना चाहते हैं, ज्योति से भरपूर करना चाहते हैं, तो जरूरी है कि हम अपने अंदर की बुराई को नष्ट करें। मैं ये नहीं कहता कि हर किसी में बुराई नहीं है, थोड़ी बहुत सब में रहती है, किसी में अधिक रहती, किसी में कम रहती, लेकिन अगर हम सकारात्मकता की ओर बढ़ेंगे, नकारात्मकता छोड़ें, हम सबके साथ सहयोग, सबके साथ समान व्यवहार, सबके साथ मदद करने का करेंगे, सुख समृद्धि आने लगेगी और बुराइयां हमारे दूर होने लगेगी। दीपावली का है, अभी आपसे मैंने अन्नदान की बात की, शिक्षा के दान की बात की, औषधि दान की बात की, समय दान की बात की, विचारों के दान की बात की और बुराइयों के त्याग की बात की। लेकिन इसके साथ एक और चीज आपके साथ दान की करूंगा मैं। कल है दीपावली। दीपावली का त्यौहार मौज मस्ती का त्यौहार है, खुशियों का त्यौहार है। नए कपड़े पहनते हैं लोग, आप पूरे परिवार नए कपड़ों को खरीदता है, पहनता है, दिए जलाता है, मिठाइयाँ खाता है, अपने मित्र मंडलियों को, घर में आने वालों को अच्छी से अच्छी मिठाई मिष्ठान खिलाता है। और शाम को दीपावली के समय, कल शाम को लक्ष्मी जी का, लक्ष्मी गणेश जी की पूजन करने के बाद में खाना खा के नए नए तरीके से खाना खाने, अच्छे अच्छे व्यंजन बनाए जाते हैं, खाए जाते हैं। और बाहर आंगन में या छत में हम लाखों करोड़ों के पटाखे जला देते हैं। खूब आतिशबाजी होती है, अभी भी हो रही है, आपको वीडियो में आवाज़ भी आई होगी। आतिशबाजी हम खूब करते हैं। कभी आपने सोचा आपके घर में जो काम करने वाली बाई है, या आपका जो ड्राइवर है, या आपकी कॉलोनी के जो चौकीदार है, या जो फुटपाथ पे सामान बेचते हैं, फूल बेचेंगे, सब्जी बेचेंगे, उनके पास इतना पैसा नहीं रहता। उनके बच्चे बेचारे देखते रहते हैं घर में, वो दिवाली की पूजा करके सो जाते हैं, लेकिन पटाखों की आवाज़ उनको सोने नहीं देती। वो माँ बाप की डांट खा के चुपचाप सो जाते हैं। पटाखे फोड़ते भी थे थोड़े बहुत, और आपने देखा होगा हर शहर में होता है, कल दिवाली की रात में पटाखे जलेंगे और परसों कुछ लोग सवेरे निकलते हैं और कुछ पटाखे जो जल नहीं जाते हैं, बच जाते हैं, उनको ले जाके जलाने का एक प्रयास करते हैं। <clears throat> तो मेरा ये कहना है कि अगर आपने जितने के भी पटाखे खरीद रहे हैं, उसका सिर्फ एक या दो परसेंट ही आप अपने चौकीदार, अपने घरेलू डोमेस्टिक वर्कर जो हैं, घरेलू काम करने वाली बाई, माली, ड्राइवर, सड़क में रहने वाले लोग, इन लोगों को अगर उन पैसों से पटाखे अगर आप दे देते हैं, उनके बच्चे भी पटाखे फोड़ेंगे, वो भी आनंदित होंगे और दीपावली बहुत अच्छे से मनाएंगे और आपको आशीष देंगे। तो आज हम संकल्प लें इस बार दिवाली पे कि हम कुछ ना कुछ दान करेंगे, अन्न का दान करेंगे, शिक्षा का दान करेंगे, औषधि दान करेंगे, समय का दान करेंगे, विचारों का दान करेंगे और <clears throat> अपनी बुराइयों को अपने से अलग करेंगे, जिससे कि चारों तरफ उजियारा फैलेगा। यही मैं ध्रुव कुमार दीक्षित अपने चैनल Sociology with Dhruv Dixit के माध्यम से आपसे दान का संकल्प चाहता हूँ। हम आप सब दान करें और देखिए भारत में खुशियाँ ही खुशियाँ, हमारे आसपास खुशियाँ ही खुशियाँ बहेंगी। और जब हमारे चारों तरफ का वातावरण खुशियों से भरपूर हो जाएगा तो हम खुद भी आनंदित होंगे। आज के लिए इतना ही।